ये कहानी एक चीटी और कबूतर की है. अगर हम बिना किसी स्वार्थ के किसी की मदद करते हैं तो हमें कभी न कभी उस काम का अच्छा परिनाम जरूर मिलता ही है. एक थी चीटी, उसे बहुत प्यास लगी थी. वो पानी की तलाश में यहां वहां भटक रही थी. गर्मियों का मौसम था उसलिए पानी न मिलने पर उसकी हालत धीरे धीरे और भी खराब हो रही थी. कुछ समय तक पानी की तलाश के बाद आखिर उसे एक नदी मिल ही गई. व पत्थर पे चड़कर वही से जुक कर नदी का पानी पीने की कोशिश करने लगती है. पर ये क्या? जैसे ही वो पानी पीने के लिए नीचे की तरफ जुकी वो तो पानी में गिर गई. बिचारी चीटी, एक तो उसे बड़ी मुश्किल से पानी मिला था और वो नदी में ग पेर गई. उसी नदी के किनारे पेर पर बैठा कबूतर ये सब देख रहा था. ये सब देखकर उसे चीटी पर तरस आता है. उस कबूतर ने तुरंट चीटी को बचाने के लिए एक योजना बनाई. कबूतर ने तुरंट पेर की डाली से एक पत्ता तोड़कर नदी के पा जान बचाने के लिए धन्यवाद कहा और वो वहाँ से निकल जाती है। कुछ दिनों के बाद उसी नदी के किनारे एक शिकारी कबूतर का शिकार करने के लिए आता है। वो शिकारी कबूतर के गुसले के पास ही उसका शिकार करने के लिए जाल बिचा देता है। वो शिकारी जाल पर कबूतर के खाने के लिए कुछ दाने फैला कर वही पास में एक जाडी में छिपकर बैख जाता है. कबूतर को शिकारी के इस जाल के बारे में कुछ भी पता नहीं था. वो तो दाने देखते ही उसे खाने के लिए जमीनन पर निचे उतर जाता है. जैसे ह कबूतर काफी कोशिशों के बावजूद भी शिकारी के जाल में से निकल नहीं पा रहा था। शिकारी आकर उस कबूतर को उठा कर चलने लगता है। उसी वक्त चीटी ने उस कबूतर की जान बचाने का फैसला लिया। चीटी उसी वक्त पर आकर शिकारी के पैट पर काटने लगती है। चीटी के काटने के कारण शिकारी को बहुत तेज दर्द होने लगा और वो कबूतर के जाल को अपने हाथ में से नीची फिक देता है। उस मौके का फाइदा उठाते हुए कबूतर जाल से निकल जाता है और उर जाता है। इस तरहे चीटी कबूतर की जान बचा Moral of story अगर हम किसी का अच्छा करते हैं तो हमें कभी न कभी उसका अच्छा परिनाम मिलता ही है। इसलिए हमें बिना किसी स्वार्थ के दुसरों की मदद करनी चाहिए। Please आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।